हाय, मैं हूं amar upadhyay और मैंने दिल से बात की है siddharth kannan के साथ। Please subscribe to his channel
Thirty years of Amar Upadhyay.
and Siddharth,
जी हाँ दोस्तों, अ, हम लोग दोनों यंग हैं, हम दोनों अभी भी टिके हुए हैं और लगे पड़े हैं।
और अच्छा कर रहे हैं,
<laughs> अच्छा कर रहे हैं, ये बहुत जरूरी बात है यार, बहुत जरूरी बात है
बहुत ज़रूरी बात है। अच्छा, अच्छा दिल से अच्छा काम करना ज़रूरी बात है।
भाई। तीस ईयर का हाई पॉइंट, लो पॉइंट क्या रहा है?
आ, सबसे बड़ा हाई पॉइंट तो शुरुआत में जो मुझे Anand Mahindra ji, thank him so much, कि उन्होंने मुझे ये Dekh Bhai Dekh शो दिया था और उसमें फरीदा जलाल, नवीन निश्चल, सुषमा सेठ, शेखर सुमन, इतनी बड़ी कास्ट उस वक्त की, बहुत बड़ी कास्ट थी, उनके सामने मुझे पिच कर दिया कि तुम भी हो इसमें। तो पहले तो बहुत डर गया था मैं, अरे बाप रे इतने बड़े लोगों के साथ कैसे मुंह खोलूंगा, कैसे एक्टिंग करूंगा, एकदम नया नया साढ़े सोलह साल का लड़का, हाँ टेंथ की एग्जाम दे के वैकेशन में एक्टिंग करने चल, चल पड़ा। तो ये वो बहुत अच्छा दौर था, एक बहुत ही एक मस्ती वाला दौर था कि यहाँ से वहाँ भागना है, लाइन बोलते बोलते, वो एक फन शो था। और धीरे धीरे समझ में आया कि ये टीआरपी क्या होती है भैया, ये गेम कुछ और ही है, इसमें नंबर्स देखने पड़ते हैं। उस वक्त भी ज़बान संभाल के था, हमारा Dekh Bhai Dekh था, तो उनमें कंपटीशन थी, बहुत कम चैनल थे, डीडी मेट्रो था, डीडी वन था, एक जी नया नया आया था, तो ऐसे कुछ कम थे, फिर भी टीआरपी वॉर था, seventy, seven zero TRP, sixty five TRP, वो सब ज़माना था।
हाँ,
तो बहुत मज़ा आता था एंड, uh, वो एक हाई पॉइंट था। उसके बाद फिर चल पड़े इंडस्ट्री में, तो एक बार और काम करना है तो काम मांगना, जब दौर शुरू हुआ कि काम चाहिए तो फट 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 शो मिलते गए। You know Jaya Bachchan ji give me second show, उनका शो था आरजू, वो, वो मिला। फिर एक के बाद एक के बाद एक के बाद शो की लाइन शुरू हो गई और इंडस्ट्री में थोड़े से जम गए।
पर वो कौन सा समय था जहां लगी पड़ी थी सच्चे दिल से, जहां से उसी से तो लोग सीखते हैं भाई।
जब दो शो के बीच में जब काम नहीं होता ना एक वक्त के बाद, तब, तब टेंशन होती है, अरे कोई देगा काम, कोई नहीं देगा, क्या एक्टिंग आती है नहीं आती है, और सीखना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, अरे कुछ करना पड़ेगा। लोगों को जाकर मिलते हैं, फिर सबके नंबर निकाले, ऑफिस में गए, धक्के खाए, सर ये काम किया मैंने कुछ तो मुझे काम, तो वो जो वक्त होता है ना, जो काम मिलना करियर की शुरुआत में, जब आपका कोई गॉडफादर नहीं है, कुछ पता नहीं है इंडस्ट्री में, दूर दूर तक खानदान में कोई एक्टिंग में था ही नहीं, तो कैसे पैर जमाए, कैसे काम मिलेगा, वो एक कन्फ्यूजन वाला जो दौर होता है ना कि कैसे काम ले, क्या करें कि हम लंबे समय तक चलते रहें, तो वो ट्रायल एंड एरर जो टाइम होता है ना, तो वो एक बहुत ही डिफिकल्ट लगी पड़ी वाली बात जो बोली ना, वो वैसे तुमने जो बोला वही बोल रहा हूँ, वो अलग लेवल पे।
हाँ,
फिर कुछ भी काम उठा लेते हैं कि हमको पता नहीं है कि यार ये ले लेते हैं, जो ऐसे भी बहुत काम किए जो सर्वाइव करने के लिए मुझे, मैं, मुझे ऐसा लगा उस वक्त कि करने पड़ेंगे क्योंकि ये कुछ और नहीं आ रहा।
जो आपने किया।
तो वो एक दौर था ना जो टिके रहो, लगे रहो, बने रहो और कर लो जो काम आ रहा है, भगवान की देन समझ के उसको झोली में डाला भगवान ने, वो कर लो। तब चॉइस नहीं होती थी, यू नो। तो वो काम भी किए हैं जो फिर लगा कि क्यों किया ना, हाँ क्यों किया था, क्योंकि सर्वाइव करना था, अच्छा किया, फिर वो आप खुद को बोलते हैं। तो वो एक दौर था। फिर एक बार ऐसा भी दौर आया कि Kyunki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi एक आया मेरे पास,
ओह भाई, हाँ,
वो भी आया तो वो भी एक टाइम था कि अरे यार ये नाम में, नाम में ही औरतें औरतें हैं, तो मैं किधर हूँ भाई इसमें, बोला किधर हूँ किधर हूँ, छोड़ अमर ये कर, पता नहीं, फिर से वही बात दिमाग में। And then I did it very honestly, दिल से काम किया उसमें। और फिर
like they say rest is history.
<laughs> यस।
मैंने सुना है कि जो स्टारडम तुमने देखा भाई, वो माने ऐसा स्टारडम था जो लोग बड़े स्क्रीन पर देखते वैसे तुमने देखा। क्या होता था? I genuinely want to know दिल से, और तुम बिंदास बोल सकते हो। क्या होता था जब तुम गाड़ी से निकलते थे फैंस के साथ?
तो सबसे पहले तो, अ, जब मुझे इस शो जस्ट रिलीज़ हुआ था, टेलीकास्ट हुआ था, तो हम लोग सब नीचे बैठ के खाना खा रहे थे। मतलब एक बालाजी हाउस में नीचे बैठ के खाना खाते थे सब लोग, मतलब बिल्डिंग भी अंडर कंस्ट्रक्शन टाइप थी और हमारा सेट भी वहीं था और एकता और जीतू जी का ऑफिस भी वहीं था, सब कुछ वहीं था। तो हम बैठे थे और सबसे पहला मुझे लगा, मेरा दिल से तो कर रहा हूँ अभी, पता नहीं कैसा आएगा लोग और सो मेनी विमेन अराउंड, और मैं ऐसा कोई देखेगा मुझे नहीं देखेगा, वही डर था, चलो लगे रहो। तो एकता की गाड़ी आई, एकता उतरी और वो आगे चली गई, फिर टर्न मार के वापस आई, बोला Amar you doing a damn good job. और सब ऐसे शौक हो गए, एकता ने ऐसा बोला अमर को, बहुत बड़ी बात थी उस वक्त। तो मैं बोला अच्छा भैया ये तो मैं अच्छा कर रहा हूँ, मतलब काम तो ठीक कर रहा हूँ, नोटिस किया मुझे। फिर जब धीरे धीरे जब मैं ला-, लोगों में जाने लगा, मॉल में जाने लगा मेरे फैमिली के साथ, तो सब अरे मेरे सब शुरू हो गया। मैं बोला अरे वाह वाह चलो चलो ठीक है। और सबसे बड़ा रियलाइज मुझे तब हुआ जब मैं, आ, बिफोर मिहिर डाइड की बात बता रहा हूँ, वो मिहिर डाइड की बात तो अलग ही हिस्ट्री थी।
हाँ।
आ, 2000 के एंड में, आ, दिसंबर महीने में मैं गया था ताजमहल देखने आगरा, और मुझे नहीं पता था कि फ्राइडे को फ्री एंट्री होती है इंडियंस तो सबके लिए फ्री एंट्री होती है।
हाँ,
तो मैं तो शाम को पहुंचा तो मतलब इतनी भीड़, इतनी भीड़, गे-, मेन गेट के बाहर रोड पे लाखों लोग खड़े अंदर जाने के लिए, अंदर भी पूरे सर दिख रहे हैं, बाल वाल काले काले सब, मतलब ताजमहल ऐसे दूर वाइट वाइट और पीछे मैं, किसी ने देख लिया मुझे उधर, बोला ये तो वो क्योंकि वाला लड़का है मिहिर यार, वो फैल गया।
और उधर मेरे सबने घेर लिया, मेरी फैमिली कहाँ चली गई, मैं कहाँ चला गया, मुझे उठा के कहाँ ले गए, क्राउड, अरे हम हमारे साथ फोटो, हमारे ऑटोग्राफ, ये वो। फिर पूरा सिक्योरिटी आ गई, एक बीस पच्चीस लोग आए, मुझे अंदर ले गए। सर आप क्यों आए इधर? मैं क्यों आए मतलब मैं ताजमहल देखने आया भाई, क्यों आया मुझे क्या क्या पता इतना ऐसा हो जाएगा। आज फ्राइडे है, फ्री एंट्री है, सब लोग ऐसे अंदर गया, अंदर वही हाल, मेरी फैमिली मुझसे एक किलोमीटर दूर है, मैं कहीं और हूँ। ताजमहल देखा ही नहीं, कपड़े फट गए मेरे तो, लिटरली बोल रहा हूँ मैं, मेरा टी शर्ट फाड़ दिया लोगों ने। मैं ऐसे फटे फुटे हाल में बाहर आया था, मैं तो एकदम ऐसा बाल वाल ऐसे हो गए मेरे। मैं बोला यार ये क्या होता है यार, ऐसा मुझे चाहिए था ऐसा सब कुछ, ऐसे नहीं कि कपड़े वपड़े फट जाए भगवान, थोड़ा चलेगा, लेकिन मैं कंप्लेन नहीं कर रहा हूँ।
कपड़े रहने दो।
कपड़े लिए फिर मैंने बाहर जाके, ताजमहल देखा ही नहीं, अंदर गए ही नहीं।
हाँ। हाँ।
मैं ढूंढ रहा हूँ मेरी वाइफ किधर है, मेरे फादर मदर किधर है, सब मैं ढूंढ रहा हूँ, आधा घंटा तक ढूंढने में लगा। तो ये हुआ था उस वक्त, और वो जो देखा था बहुत मज़ा आ गया था। और पच्चीस औरतें जब बालाजी के बाहर आके पत्थर एक ने मारा था कांच पे, क्यों मारा, क्यों मारा उसको, किसने बोला तुमको मारने को, कौन बोला ऐसे लिखने को, क्यों मारा उसको? मैं बोला यार, and people are like yes it worked, it worked, it worked kind of thing feeling, you know.
तो माने लोगों ने पत्थर मारा बालाजी पे क्योंकि उनको वो गुस्सा हो गया, अपसेट वाला फीलिंग आ गया कि यार इसको क्यों मारा।
Yes Balaji, हाँ या हाँ, ये हर जगह। तो that was amazing, it was fun. मुझे तो समझ में नहीं आता क्या हो रहा है यार, ये हो क्या रहा है मेरे साथ, मतलब मेरे साथ ही हो रहा है ना भाई, बाई बाई चांस किसी और के साथ तो नहीं हो रहा, मैं गुजर रहा हूँ इसमें से कोई और गुजर रहा है। मतलब it was hard to believe कि ऐसा कुछ हो जाएगा मेरे साथ। मैं तो सर्वाइव करने के लिए कुछ काम कर रहा था भाई दिल से कि ये अच्छा काम करूंगा तो मुझे और काम मिल जाएगा।
बट भाई एक अहम प्रश्न, कभी कभार कैरेक्टर जैसे mihir virani इतना पॉपुलर हो जाता है, इतना पॉपुलर हो जाता है कि उसके बाद आप कहीं पे भी जाते हो, कोई भी रोल करते हो, लोग आपको उसी रोल के साथ एसोसिएट करते हैं जो आपके अगेंस्ट भी वर्क कर सकता है।
हाँ।
ऐसा हुआ?
ऐसा हुआ, कई बार हुआ। लोगों ने बोला कि यार वो जो लेवल था उस वाला, वो वाली बात नहीं आई। मतलब how can you compare, you know, how can you compare two roles. तो इसलिए मैं बहुत कॉन्शियसली उसके बाद मैं अलग किस्म के रोल करता हूँ कॉन्शियसली, कि वो इमेज को तोड़ूँ मैं।
हाँ।
बहुत मुश्किल से अब लोगों ने एक्सेप्ट करना शुरू किया है कि नहीं नहीं वो मिहिर वाला थोड़ा सा एक बीस साल भी निकल गए और वो जनरेशन भी मैच्योर्ड हो गई अभी, <laughs> जो बहुत बड़ी फ़ैन थी वो, तो वो वो मुझे अलग अलग रोल में एक्सेप्ट करती हैं। तो कॉन्शियसली मेड एन एफर्ट कि मैं वैसे रोल ना करूं, क्योंकि वही रोल करके फिर वो वो मैजिक होता नहीं है, वो मैजिक मैजिक एक बार होता है इतना बड़े लेवल पे। तो conscious in actor I started doing different roles, different look, different character. तो वो एक वो मेरा सक्सेसफुल हुआ फॉर्मूला।
मैंने कहीं सुना था और तुम सही बताना या गलत, एज अ ब्रदर पूछता हूँ कि इतने सालों से जानते हैं, क्या उस दौर पे आप घमंडी हो गए थे थोड़े दिल से भाई?
नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, कभी नहीं। मतलब जो भी मेरे पास आया फोटोग्राफ निकालना है, मैं घंटों घंटों बैठ के फ़ोटो निकालता था, चाहे वो कोई भी हो, लेडीज़ हो, जेंट्स हो, अमीर हो, गरीब हो, बच्चा हो, बूढ़ा हो। और मैं कहीं भी जाता था, तभी वो रिबन काटने के लोग जो कुछ मैं तो आप आओ मेरे घर पे, मैं घर पे पहुंच जाता था, आप आओ मैं वहाँ पहुंच जाता था। कोई बोला मेरे घर पे आज फंक्शन है, मैं चलो फ्री बैठा हूँ। तो मतलब मैं तो मुझे पता ही था क्या होता है, मतलब nobody was to guide me anything कि ऐसे नहीं जाना चाहिए वो नहीं, मैं तो तो घमंडी वमंडी मतलब मैं आज भी नहीं हूँ, मतलब मैं तीस साल हो गए, क्या घमंड है, काम कर रहे हैं, अच्छा काम करो काम मिलेगा, सिंपल फॉर्मूला है।
नहीं नहीं, मेरे साथ तो तुम हमेशा जो हग्स देते हो, प्यार से मिलते हो, इट्स unbelievable.
नहीं, I am like that with everyone, you know, because that's me, that's me. अरे मैं ऐसा हूँ, ये मेरा होता ही नहीं बकवास, ये मतलब यू नो, ये मतलब क्या है ये, जैसे ऐसी कोई आ, किसी ऑफिस में काम कर रहा हो या कोई बिजनेस में है, कोई कुछ, ये मेरा एक अलग प्रोफेशन है और जहाँ पर फेमस होना एक ज़रूरत है more than you know anything else, it's important to be famous to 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 get work, you know, मतलब सर्वाइव करना है तो you to be famous, fame होना चाहिए।
Hmm, of course.
अब घमंड भी आ जाएगा तो काम नहीं मिलेगा। अब तीस साल से मैं लगातार रोल कर रहा हूँ, भगवान की दया से काम कर रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं वो है नहीं मेरे में, तभी काम मिल रहा है। वरना यहाँ घमंडी लोग क्या मेरे ऐसे पचास हैं, मेरे से अच्छे पचास हैं, उनको काम मिल जाएगा।
तो ऐसा कभी नहीं हुआ कि आप इतने बड़े हो गए कि कभी कभार जिन लोगों से आप काम कर रहे हैं बहुत पैसे मांगने लगे, आपको एटीट्यूड, ऐसा कुछ नहीं? क्योंकि मैंने एक बार बीच में सुना था, बट I am glad कि आप क्लैरिफाई कर रहे हो।
सी, पैसा मांगना वो मेरे दिमाग में ऐसा है नहीं, मुझे लगता है पैसा इज अ बाय प्रोडक्ट। काम है, अच्छा काम लगातार करते रहोगे तो अपने आप पैसा फॉलो करेगा। आप पैसे को फॉलो करोगे तो काम नहीं मिलेगा। एक लेवल पे पहुंचने के बाद आप कुछ हद तक डिमांड करो, but you have to be true to the project, कैसा है क्या है वो सब सोच समझ के डिमांड। बट पैसे के लिए मैंने कोई काम छोड़ा हो ऐसा कभी होता नहीं है। मैं काम कर लेता हूँ, फिर पैसा चाहे जो भी हो, पैसा इंपॉर्टेंट है ज़िंदगी में सबके लिए, लेकिन अच्छे काम के सामने पैसे की वैल्यू नहीं है।
और जैसे लोग कहते हैं ना यार, काम अच्छा करो, जैसे आप भी कह रहे हैं, बाकी सब फॉलो करता है, फेम पैसा सब आता है।
सब फॉलो, काम अच्छा करते रहो, पैसा आएगा, फेम आएगा, काम करते रहो। आपकी डायरी फुल होनी चाहिए।
भाई कभी हुआ था आपके और एकता के बीच में प्रॉब्लम?
नहीं, ऐसे हमारा वन टू वन कभी ऐसा हुआ नहीं ज़िंदगी में, मैं भगवान कर कभी हो भी ना। शी इज़ अमेजिंग पर्सनैलिटी, बहुत आ, बड़े लेवल पे बहुत अच्छा काम कर रही है, लगातार कर रही है। I admire her hard work. मेरे सामने वो बीस बीस घंटे, बीस बीस घंटे काम करती थी, अभी भी, मतलब इतना तो मैं बनूं आज भी ना कर पाऊँ, इतने साल बाद भी बीस घंटा, और इतने सारे शो को एक साथ टॉप शोज, आप गिन लो शोज, क्योंकि कहानी घर घर की, कसौटी जिंदगी की, कहीं किसी रोज, और पाँच छः और नाम, कुसुम कुटुम, क्या क्या नहीं था, वो सारे टॉप पे चल रहे थे।
और अभी भी लगी पड़ी है मेहनत के साथ।
और उन सब के ट्रैक को सब समझना, मूव करना, ये एक बहुत जीनियस माइंड ही कर सकता है। मैं ना कर पाऊँ, दो शो एक साथ ना कर पाऊँ।
पर उस समय में हम लोग को सुनने को मिलता था उनकी वो बड़ी गुस्सैल भी हुआ करते थे।
अब कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना।
बट आप दोनों के बीच में कभी कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ था, क्योंकि हिस्ट्री जो गूगल हिस्ट्री में उसमें है जेन्युइनली भाई।
मुझे लगता है चलो लिखने वाले कुछ भी लिख देंगे, बोलने वाले कुछ भी बोल देंगे, लेकिन मुझे लगता है कि एकता को अगर कहीं लगा होगा दिल में कि तो उसका गलत भी नहीं है लगना कि अमर ने इतना, उसने मुझे वो सिंगल हैंडेडली मुझे प्रमोट किया है मिहिर में। और कुछ डेट की प्रॉब्लम की वजह से मैं नहीं कर पाया था कंटिन्यू उस शो को। डेट की जेन्युइन प्रॉब्लम थी, मैनेज ही नहीं हो पाया क्योंकि या मुझे नहीं हैंडल करना आया डेट्स कैसे करते हैं। इनिशियली मेरे फेज़ में इतना सारा काम आया, चार पांच फिल्में आ गई, दो तीन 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 सीरियल्स, चार चार फिल्में एक साथ, तो मैं और and TV is very demanding, you can't do more than one show now because इतना आप, तो उस वक्त तीन टेलीविजन सोप्स करना और चार फिल्में करना एक साथ, वो मुझे हैंडल इतना सारा काम करने नहीं आया।
जी।
आई थिंक दैट अगर कोई अच्छा मेरे पास मैनेजर होता वो कर पाता तो अलग बात थी। तो I think what Ekta felt, I think was she was right. I think के we promoted you so much and you, I think genuinely
पर आमने सामने आपने ये डिस्कस नहीं किया ताकि चीजें स्मूथ आउट हो जाए, कभी कभार बात करने से चीजें बेटर हो जाती है भाई।
स्मूथ आउट हुआ था, मैंने बात भी की थी कि आई टोल्ड हर आल्सो कि whatever happened maybe I couldn't handle that kind of date thing. Basically dates के ही इश्यूज थे मेरे, and she understood and we worked again. We worked in Kasauti again. I came for a brief time just to just to prove that I am okay, everything.
जी जी।
And फिर उसके बाद मैंने मोल्की किया रिसेंटली, उनका जो बहुत अच्छा हिट शो था। अगर प्रॉब्लम होती तो मैं काम नहीं कर पाता। तो I think I love working with her because she is genius, completely genius.
और एक जीनियस यहां पे भी बैठा हुआ है, amar upadhyay मेरा भाई। अच्छा भाई, ये doree जो है इसमें आप पुअर इंसान का किरदार निभा रहे हो जो फिजिकली चैलेंज्ड भी है।
जी हाँ, जी हाँ, ऐसे उसका हाथ टूटा हुआ है पूरा।
जी, और उसके ऊपर वो अपनी बेटी के लिए कुछ भी करेगा ये ये इंसान।
या
ये आपके लिए इमोशनली ड्रेनिंग आउट था आपके लिए करते वक्त?
बिल्कुल। I can tell you, we are a friend also, so ये सीन करते हुए मैं सच में रोया भी हूँ बहुत।
You broke down.
Yeah actually I have cried in the scene because वो जो उनकी पीड़ा होती है ना, वो जो गरीब जिसके खींचे में पचास सौ रुपये नहीं है, उसके लिए उसको पूरा दिन मेहनत करनी पड़ती है, पसीने छूट जाते हैं, सिर्फ अपनी बेटी की एक छोटी सी डिमांड पूरी करे, ये एक्चुअली होता है। और उस इंसान को फील करना जिसको पूरा गरीब का जो उनका बस्ती के लोग भी धुतकार रहे हैं कि ये लड़की खुद के खाने के लाले पड़े हैं, एक बच्ची को लेके आया, वो भी लड़की, लड़का होता तो आज बड़ा होके उसको सपोर्ट भी कर, लड़की को लेके आया। तो ये जो डिस्क्रिमिनेशन है ये गलत चीज़ है। और वो भी मैं एक बेटी का बाप भी हूँ, तो मैं सोचता हूँ कि बेटियों के साथ ऐसा क्यों करते हैं, जबकि बेटियाँ ज़्यादा इमोशनल होती हैं फैमिली को लेकर, ज़्यादा क्लोज होती हैं। तो आई थिंक ये करते करते मेरी आंखों में सच में बहुत बार आंसू आए हैं। मेरा डायरेक्टर आके मुझे हक भी किया बहुत बार कि अरे अमर कूल डाउन। तो कूल डाउन होता नहीं है इमीडिएटली, लेकिन कभी कभी इतने इन्वॉल्व हो जाते हो सीन के अंदर, इतना चले जाते हो डीप अंदर, तो कहीं के दिल दिल में एक्टरों को ऐसे कभी छू जाता है ना कि आई थिंक ऐसा नहीं होना चाहिए लाइफ में। तो I am I really thankful to God and Colors and Jay Mehta production कि मुझे ये रोल दिया इन लोगों ने।
आप बोल, बोलते वक्त भी आपकी आंखों माने में वो मॉइस्टनेस आ गया यार।
हाँ हाँ, थोड़ा सा आ गया। हाँ
भाई हमें जब बीच में सुनने को मिला था, and correct me if I am wrong, क्योंकि भाई हो तो हक से पूछता हूँ कि amar upadhyay अब जॉबलेस हो चुके हैं, उनको काम नहीं मिल रहा, वो सही था या अफवाहें थी या वाकई में हुआ?
सी क्या होता है ना, एक दौर ऐसा आता है, it depends on individual how they take it. Repeatedly कभी कभी सेम काम मिलता है, मी एज एन एक्टर मैं ग्रो नहीं कर पाता हूँ, तो कभी तीन चार महीने मैंने नहीं लिया काम तो ठीक है, if I can support my family for four five months and without you know going for a job, मैं और मैं सर्वाइव कर पाऊँगा या नहीं ये पहले देखो। काम मिलना, भगवान की दया से काम तो मिलता रहा, पर as an actor I if I could, if I can choose and और इफ आई कैन वेट, अगर मैं वेट कर पाता हूँ तो मैंने वो एक कोशिश की बीच में कि मैं वेट करता हूँ अच्छे काम के लिए, और वेट किया मैंने, और मुझे साथ निभाना साथिया शो मुझे मिला, जो बहुत ही अलग किस्म का नेगेटिव रोल था, जो पॉजिटिव, और आज तक वो फेमस है। इंस्टाग्राम पे आज भी उसके करीब चालीस पचास हैंडल हैं, तनम, धीरा, ये सब जो अलग अलग नाम से हैंडल्स जो आप देखेंगे ना, वो उसका फल है जो मैंने एक छः आठ महीने मैंने घर पे बैठ के वेट किया था। वो मेरा बहुत ही डिफिकल्ट दौर था।
डिफिकल्ट कैसे?
डिफिकल्ट कैसे? क्योंकि मुझे काम करना पसंद है, मुझे घर पे बैठता हूँ तो मुझे टेंशन हो जाती है कि यार घर पे बैठा हूँ मैं, एक दो दिन बैठता हूँ तो I walk up the walls, मैं भाई ये क्या कर रहा हूँ यार, मैं मैं क्यों वो काम मैंने नहीं लिया, वो सेम रोल था तो कर लेता।
मैं भी बिल्कुल ऐसे ही हूँ भाई।
तो मैं मैंने वेट किया, मेरी वाइफ बोलती तुम तुमने डिसीजन लिया है ना तो यू जस्ट चिल ना, आएगा ना, तुम अच्छा एक्टर हो तो मिलेगा तुमको, वेट वेट करो। तो मैंने वेट किया, वो वेट थोड़ा लंबा हो गया, एक पाँच छः महीने निकल गए। फिर वो आया मेरे पास, बोला यार ये आया देखो, बोला ये तुम करोगे क्योंकि ये मेरी फेवरेट सीरियल है, तुम ये काम करोगे साथ निभाना साथिया। भाई अरे लेकिन ये मतलब तुमको बोला था ना तो वेट करना आएगा, my wife told me that. तो वो आया मेरे पास, मैंने दो ढाई साल उसमें till the end of the show I worked in that show, I really had a good time doing that show, I really enjoyed as actor.
जी।
उस सेट पे जाना मुझे जाना मुझे मज़ा आता था कि ये अरे चलो यार सेट पे जाते हैं, तो एक वो शो करके इतना मज़ा आया, सेटिस्फैक्शन था, you know as an actor, it was great fun. So सबर का फल मीठा था।
पर बताओ उस दौरान जब आप घर में बैठे थे, कभी फाइनेंशियल क्राइसिस या इमोशनल ब्रेकडाउन हुआ था? क्योंकि बहुत डिफिकल्ट दौर होता है और स्पेशली हमारी इंडस्ट्री में इनसिक्योरिटीज इतनी आती है भाई, वो आगे निकल रहा है, ये हो रहा है, अरे मैं घर में बैठा हूं, वो हुआ था भाई?
सी वो आगे निकल रहा है, वो कभी मुझे बॉदर नहीं किया आज तक मुझे कि हाँ फ़र्क नहीं पड़ा मुझे आज तक, क्योंकि वो आगे निकल ही जाते हैं, कोई ना कोई निकलेगा आगे तुमसे, अरे और फिर उसके आगे कोई और निकलेगा।
वो घंटा फर्क पड़ा।
सो ये होता है। तो मुझे इसमें कुछ ज़्यादा फर्क है कौन आगे निकल रहा है कौन पीछे है कौन नहीं। मैं इंडिविजुअली चेक करता हूँ कि मैं अलग काम कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, और मेरे पास काम कैसे आएगा, मैं कितना अच्छा करूँगा। I just have to be very honest to my work. जब डायरेक्टर ने एक्शन बोला ना तो मुझे मेरा सब दे देना है उसमें।
पर उस वक्त क्या आप फाइनेंशियल क्राइसिस या ऐसा दौर था जहां आपको कॉन्फिडेंस जो होता है वो चले जा रहा था?
See financially by God's grace उतना कभी हुआ नहीं था, क्योंकि Gujarati are well well known for कि save for rainy day kind of thing, rainy day के लिए सेफ। तो वो एक कैलकुलेशन थी मेरी कि मैं बैठ सकता हूँ मतलब थोड़ा टाइम के लिए और मैं अच्छा काम देख सकता हूँ। तो वो एक मेरा एक कैलकुलेशन था और वो ख़राब हो उसके पहले ही <laughs> ऊपर वाले ने भेज दिया मेरे पास। बिग बॉस के घर में जब गया था ना तो कुछ था ही नहीं, पर लेकिन फिर मैंने जब वो गेम समझा और फिर मुझे इतना मज़ा आया, इतना मज़ा आया, बोला यार ये फैंटास्टिक घर है, क्योंकि जो ये एडिक्शन है ना मोबाइल की, वो सब हट जाती है। And your actually brain in Bigg Boss works hundred percent. आप you are up to until कि आप you become fresh and pure in the house, you know. तो वो एक घर था जो लगा,
पहला इंसान है जो बोल रहे फ्रेश एंड प्योर। मैंने सुना लोगों की वांदे दिमाग का दही हो जाता थोड़े टाइम के बाद।
हाँ, see because to handle other thirteen contestants is a challenge, unknown people.
पर आप बहुत लफड़े में फंसे भी थे वो बिग बॉस 5 में,
अभी मैं अभी पोल खोल दूँ तो पता नहीं, वो हर सीजन का अपना अपना एक होता है रंग, एक फ्लेवर होता है, आपको उस फ्लेवर को पकड़ के चलना पड़ता है। हर सीजन का अपना होता है।
वो रिग्रेट करते हो सीजन?
नहीं नहीं, I loved it, I loved it.
loved it.
मैं तो रोज भगवान से बोलता मुझे यार nominate, I was maximum nominated. मैं मैं ऑलमोस्ट बारह तेरह वीक था, तीन महीने मैं दस बार नॉमिनेट हुआ हूँ। मैं बोला यार मुझे मत निकालना, मज़ा आ रहा है, मुझे मत निकालना यार, मुझे मत निकालना भगवान प्लीज़ यार, घर से बाहर मत निकालना। तो ये मैं बोलता था यार क्या करूँ मैं, बच जाऊँ, मैं रह जाऊँ, मैं रह जाऊँ। मैं ये अगर पक गया होता तो मैं बोलता यार ये कंटाला आ रहा है, मुझे निकाल दो भाई बाहर।
उस सीजन से किसके साथ टच में हो?
टच में तो मैं आज किसी, किसी के साथ भी नहीं हूँ। This is a fact I am telling you, because नहीं ऐसा नहीं है, सब अपने अपने वर्ल्ड में बिजी हो गए हैं।
मैंने दिमाग का दही कर दिया उन लोगों ने।
कोई कहीं बिजी है, कोई कहीं गायब हो गया है, आज दस साल हो गए, कोई कहीं चला गया है और मैं अपने काम में बिजी हो गया हूँ। तो ऐसा होता है कि आप जब शो चलता है आप टच में होते हो, फिर उसके ख़त्म होने के बाद टच में होते हो, फिर धीरे धीरे वो टच निकल जाता है। फिर कभी कभी कोई ऐसा बॉन्डिंग हो जाता है कि रह जाता है, कभी नहीं रहता है।
पर एक एपिक स्टेटमेंट था salman khan का उस टाइम पे, since you brought it up, कि stop wearing fake being human T shirts, उन्होंने कहा, और कहा तुम अमर स्पाइनलेस हो।
क्या? हाँ, वो I know he told me, हाँ, और वो भी मुझे बताया था, वो स्टोर रूम में बताया था, स्टोर में, स्टोर रूम में ही came into store room, he came from store room in the house. तो मैंने खोला था, अब you wearing fake BB, sir it is fake, I don't know, I am sorry. मैं उसके बाद पहना ही नहीं, उसके बाद मैंने वो घर में टी शर्ट ही नहीं पहना, because I didn't know it was fake यार। I mean he told me, so I thought it's genuine stuff. तो बीइंग ह्यूमन का फेक भी टी शर्ट्स मार्केट में, वो मुझे नहीं पता था।
ठीक है यार, पता नहीं और दिल से तुम फेक नहीं हो, रियल हो, that is most important.
मैं That's most important.
Sid के का अंगार, अंगार।
भाई क्या है भाई ये अंगार,
अरे भाई तुम क्या, मुझे डर लग रहा है कि तुम क्या जवाब दोगे। ठीक है,
अरे बाप रे बाप।
यारों का यार आपके लिए इंडस्ट्री में कौन है?
यारों का यार इंडस्ट्री में मेरे लिए है
मैंने सुख दुख दर्द लो मोमेंट्स फोन करो तो उठा देंगे या कोई नहीं है? That's also fine.
नहीं, सूरज थापर एक्टर। आजकल टच में नहीं है कि पहले हम लोग रोज़ बात करते थे, मुझे क्या प्रॉब्लम है, क्या है इंडस्ट्री में, कैसे मूव करूँ, तो कुछ हद तक I used to get very good advice from him as a senior, as an actor, सुलझा हुआ एक्टर। तो I was in touch with him very very much about any problem in the industry I had, and I used to look upon him as a senior actor.
आपने लॉर्ड राम का किरदार निभाया था, राइट?
He recently आया।
जी हाँ। तो अभी भी होता है जब लोग आपको भगवान के समान देखते हैं तो जिस तरीके से आप घूमते हैं लोग कहते हैं यार भगवान जी आगे और पैर छुए, ये सब होता है कि नहीं?
<laughs> अभी भी मुझे मिहिर ही बोलते हैं।
अच्छा, Mihir overshadows this.
<laughs> Absolutely, Mihir overshadows everything that I have done in life, even today. तो मिहिर, अभी आज भी मैं बनारस में था, अरे ये तो मिहिर है, मैं बोला अच्छा नमस्कार। तो I know still it's Mihir is very much.
सबसे क्रेजी रूमर आपके बारे में क्या था? इतने तीस साल हो गए भाई, इतने होंगे।
बहुत ज़्यादा मतलब है रूमर्स, लेकिन जैसे यू टोल्ड मी एटीट्यूड बहुत है इसके अंदर, ये इसका दिमाग वो है, ऐसा है, ख़राब है, और ये ठीक से नहीं करेगा, आपको प्रॉब्लम दे देगा। ये मुझे बहुत मेरे प्रोड्यूसर जिन्होंने मुझे साइन किया है उन्होंने मुझे मुझे बोला है, लेकिन जिन्होंने मेरे साथ काम किया है उन्होंने मुझे रिपीट किया है। अब मुझे बता, मुझे यार ये तेरे बारे में क्यों ऐसे बोल, और मुझे रिपीट भी किया, जैसे साथी बना साथिया मैंने किया, they gave me two three shows.
चुम्मी में दे दी वापस।
Balaji called me again. Aruna Irani इतनी सीनियर वेटरन मेकर थी, उन्होंने मुझे चार शो में रिपीट किया। और वो हमेशा बोलते हैं क्यों ऐसा अमर, मतलब मैं क्या, कौन बोलता है मेरे बारे में, मुझे नहीं पता। ऐसे कहा कुछ तो लोग कहेंगे, हो सकता है, हो सकता है।
जेलसी भी हो सकती है ना भाई, जेलसी भी होती है ना कभी कभार, हो सकता है क्या फील करते हो कि नहीं?
And the best part is they repeated me in their shows again and again. So खत्म हो गया अपने आप।
जेलसी होती थी आपको, लोगों को आपकी ओर लगता था आपको?
लोगों को होती होगी। आई मुझे मैंने कहा मैं अपने काम में लगा होता हूँ, कौन क्या कर रहा है, आगे जा रहा है, पीछे जा रहा है, मुझे उससे कोई मतलब नहीं। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, मैं अच्छा एक्टर बन रहा हूँ, मैं अलग अलग काम कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, मुझे उससे मतलब है।
कहा जाता है Ronit Roy TV's official superstar, और कुछ लोग कहते हैं Amar Upadhyay TV's official superstar.
hmm See, I have an immense respect for him. He is a wonderful actor. He has done some wonderful films, good, good characters. TV में रोनित ने बहुत अच्छा काम किया है। And I think he is a very different than me as an actor. और I watch his performance and also I learn from him.
I don't know whether he does that or not, I don't know, but मैं देखता हूँ और मेरे से बड़ा है उम्र में रोनित, अच्छा काम भी किया, मुझसे पहले इंडस्ट्री में आया और he is doing wonderful job. So I learn from his performance also.
Is TV a lonely place when it comes to friends?
No, you can make friends if you want to. There are thousands of people you can. It depends. मेरे, मेरे, मेरा जो सर्कल है फ्रेंड्स का, वो पूरे कॉर्पोरेट वर्ल्ड वाले जो मेरे पुराने 20-25 साल पुराने और मेरे स्कूल के जो फ्रेंड्स हैं वो आज तक मेरे फ्रेंड्स हैं। कुछ बैंकर्स हैं, कुछ फाइनेंसेस में हैं, वो मेरे ऐसे ही नेचुरली मेरे पुराने फ्रेंड्स हैं जो पहले हम लोग फ्रेंड्स थे और फिर अलग-अलग जॉब में चले गए और वो तो आज भी टच में है। तो मेरे बाहर फ्रेंड्स ज़्यादा हैं और मैं ज़्यादा बिजी वहाँ होता हूँ उनके साथ।
जानबूझ के अवॉइड करते टीवी?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, कभी ऐसा वो मेजर कनेक्ट नहीं बना।
On that note, thank you so much मेरे भाई।
Thank you,
मुझे यकीन है कि जब तुम्हारे 60 साल भी हो जाएंगे हम दोनों इंटरव्यू करते रहेंगे, होपफुली अपने अच्छे काम के बारे में बात करते हुए। आई लव यू यार मेरे भाई, बहुत अच्छा लगा यार डार्लिंग।
thank you so much, thank you so much, thank you so much.
और इससे ज्यादा गुड लुकिंग मत होना मेरे भाई, समझे कि नहीं?
<laughs>
गुड लुक्स यहीं पे एंड कर दो, वरना हम लोग को बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। amar upadhyay <laughs> इन्होंने जान दी है।
Look who's talking.
जो इंसान कैमरा के अंदर जो फेस करता है रोने लग जाता है अपने कैरेक्टर के साथ, यानी भाई ने जान दी है। This is what is called living your role, breathing your role, feeling your role. Doree, मेरा भाई amar upadhyay।
Thank you.